PCA होता है prompt corrective action framework, जिसे RBI ने बनाया है और ये उन banks पर एप्लीकेबल होता है जिनके वीक फाइनेंशियल्स होते हैं। इसमें RBI थ्री पैरामीटर्स जो हैं capital ratios, asset quality and profitability, इन पर banks को असेस करता है ये देखने के लिए कि bank रिस्की तो नहीं है। असेस करने के बाद अगर bank रिस्की होता है तो उसे थ्री लेवल्स में डिवाइड करा जाता है, level one, level two and level three. अगर कोई bank लेवल थ्री में है तो उसकी फाइनेंशियल हेल्थ सबसे ज्यादा रिस्क है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है और RBI ने इस framework को बनाया क्यों है? कोई भी bank जब PCA framework में आता है, इसका मतलब ये एक वार्निंग है RBI इन्वेस्टर एंड डिपॉजिटर के लिए कि bank की फाइनेंशियल हेल्थ सही नहीं है। RBI फिर करेक्टिव मेजर्स लेता है जिससे कि bank की फाइनेंशियल हेल्थ अच्छी हो जाए, क्योंकि banks इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। दूसरा, RBI नहीं चाहता कि कोई bank डिपॉजिटर्स के पैसे को चीट करे, क्योंकि इससे लोगों का ट्रस्ट खत्म होगा banks पर और RBI के ऊपर। सो एक तरह से किसी bank में क्राइसिस आने से पहले RBI PCA के थ्रू bank को मॉनिटर करता है और उस bank की फाइनेंशियल हेल्थ सही करने की कोशिश करता है। अगर आपके bank को RBI ने PCA framework में डाला है तो उसमें डरने की कोई बात नहीं है। बस ये देखना होता है कि RBI के क्या प्लान्स हैं banks को लेकर और उस bank की फाइनेंशियल हेल्थ सही हो रही है या नहीं। सो ये था इस फाइनेंशियल टर्म का मतलब। अगर आपको वीडियो एंड एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।